कांग्रेस ने मारवाड़ में जिस तरीके से कुछ सीटों पर जीत दर्ज की है उनकी ऊपर आज बात करते हैं। नमस्कार, मैं प्रदीप हूं, आप thinq 360 देख रहे हैं। पाली सीट की बात करते हैं, पाली कांग्रेस कैसे जीत पाई। हमने एक पहले वीडियो किया था और उसमें कहा था कि पाली में कांग्रेस की हार के केवल चंद कारण हैं और उन चंद कारणों को, केवल चंद कारणों को कांग्रेस ने समाप्त किया। Ashok Gehlot खेमा और Sachin Pilot का गुट, वहां चूंकि Bhimraj Bhati अपने आप में एक बड़ा वोट बैंक रखते हैं, जो चुनाव जीते हैं करीब 30 साल बाद अपना नौवां विधानसभा चुनाव लड़ रहे थे। Bhimraj Bhati तिरानवे में निर्दलीय विधायक बने थे और पहली बार कांग्रेस के सिंबल पे पहुंचे हैं Rajasthan की सबसे बड़ी पंचायत यानी कि विधानसभा में। कमाल कैसे हुआ कि पांच बार से लगातार जीत रहे ज्ञानचंद पारख। अब अगर मारवाड़ का चुनाव का ऐतिहासिक सिस्टम देखें तो उसमें लगातार एक ही सीट से पांच बार जीतने वालों में ज्ञानचंद पारख थे और Ashok Gehlot थे जो अब छठी बार जीत चुके हैं, पुष्पेंद्र सिंह राणावत थे जो छठी बार जीत चुके हैं और स्वर्गीय राम सिंह बिश्नोई थे जो कि लगातार लूणी सीट से पांच बार जीते, आठवीं विधानसभा में वो नहीं जा पाए थे, उसके बाद भी जीते। लेकिन पुष्पेंद्र सिंह राणावत और Ashok Gehlot ने जीत का सिक्स लगाया है। ज्ञानचंद पारख क्यों अटक गए, सबसे बड़ा सवाल है। ज्ञानचंद पारख जो सेवा भाव के लिए जाने जाते हैं, ज्ञानचंद पारख जिन्होंने आरएसएस का मैनेजमेंट जो है अपने पक्ष में किया, ज्ञानचंद पारख जो गुलाबचंद कटारिया खेमे के माने जाते हैं, श्रेष्ठी वर्ग से आते हैं और तमाम चीजें होने के बावजूद Bhimraj Bhati जीतने में कैसे सफल रहे। एक शब्द चलता है मनोविज्ञान में, एमिगडाला रिएक्शन, यानी कि प्रमस्तिष्क खंड प्रतिक्रिया। आप कुछ चीजों को अगर सच मान लेते हैं जो कि सच नहीं है, तो आपका पूरा मस्तिष्क उनको सच साबित करने की दिशा में बड़ी शिद्दत से जुट जाता है। ज्ञानचंद पारख के साथ यही हुआ। ज्ञानचंद पारख के लोग उनसे टूटते गए। मसलन कि Rakesh Bhati का मुद्दा, Rakesh Bhati नगर परिषद के सभापति जिन्होंने बगावत की खुले तौर पे, ज्ञानचंद पारख उन्हें मना नहीं पाए और ये खुला जो मामला रहा उसमें दूसरा Sirvi vote bank PP Chaudhary के कारण भी ज्ञानचंद पारख से छिटका है। हालांकि पाली की राजनीति में ज्ञानचंद पारख की व्यक्तिगत अदावत किसी से नहीं रही है, लेकिन उनका चुनाव हारना पाली की एक बड़ी सीट आठ बार से यानी करीब 40 साल से कांग्रेस यहां हार रही थी। 40 साल से एक सीट जो हार रही थी वो कांग्रेस ने कब्जाई है। पाली की सीट पाली पंचायती के लिए फेमस है। कहते हैं यहाँ के सांसद Moolchand Daga ने जब पार्षद का चुनाव लड़ा तो हार गए और पार्षद पुष्प जैन ने सांसद का चुनाव लड़ा तो जीत गए। तो पाली अलग तरह की सीट है, लेकिन BJP का गढ़ है।
और यह माना जा रहा था, जब पाली के प्रभारी रविंद्र सिंह बालावत जो कि BJP के प्रभारी हैं, उनसे जब बात हो रही थी तो उन्होंने आश्वस्त थे कि वो छह के छहों सीटें इस बार भी जीतेंगे। इस बार भी का मतलब है कि 2013 में जीती थी छह की छहों सीटें पाली की, जिसमें जैतारण, सोजत, पाली, सुमेरपुर, बाली और मारवाड़ जंक्शन है। पिछले चुनाव में पांच सीटें जीती थी, जिसमें मारवाड़ जंक्शन निर्दलीय जीते थे खुशवीर सिंह, बाकी पांच BJP जीती थी। इस बार भी BJP का पंजा ही आया है और जैतारण सीट जहां BJP कमजोर थी, BJP के बागी योगी लक्ष्मणनाथ ने वोट तो खूब लिए, लेकिन वो BJP को हरा नहीं पाए और BJP के अविनाश गहलोत लगातार दूसरी बार विधानसभा में पहुंचे हैं। तो पाली जो कि बड़ी सीट है और यहाँ Bhimraj Bhati का विधायक बन जाना अप्रत्याशित नहीं है, क्योंकि Bhimraj Bhati लगातार सक्रिय रहे जनता में और एक उन्होंने अपनी स्टाइल नहीं बदली। दो नेता ऐसे रहे हैं मारवाड़ में, एक रतन देवासी जिन पे लोग हार्डकोर पॉलिटिशियन होने का आरोप लगाते हैं, तमाम तरह के आरोप लगाते हैं, लेकिन रतन देवासी ने अपने आप को बदला नहीं, इसलिए उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी नहीं बन के उनके खिलाफ जो लोग टूटने थे वो टूटे नहीं और जो जुड़ने थे वो जुड़े। कई बार क्या होता है, नेता अपनी छवि बदल लेता है और उसके जो मूल लोग होते हैं वो साथ नहीं रहते। Bhimraj Bhati भी हार्डकोर छवि के नेता हैं और उन्होंने अपने आप को बदलने की बजाय बड़े सदे हुए बयान दिए। जब हमारी बात हुई Bhimraj Bhati से तब भी उन्होंने बड़े तल्ख बयान दिए, चाहे वो जम्बूरी का प्रकरण रहा हो, पाली में पोक्सो के इस मामले में एक दलित बच्चे वाला मामला रहा हो। फायर ब्रांड लीडर रहे हैं Bhimraj Bhati. नरेंद्र मोदी के खिलाफ भी वो जम के बात कहते रहे हैं। और ऐसा व्यक्ति इस बार अगर किसी पार्टी के सिंबल पे विधानसभा में पहुंचा है जिसके 69 विधायक हैं तो निश्चित तौर पे मुखर रहेंगे। पाली जो है वो वहां के जो मैंने जिन सांसद का जिक्र किया Moolchand Daga, गजब के मुखर रहते थे संसद में, गजब का बोलते थे। अब आप अगर देखेंगे कि यह सीट जो है, यह सीट सिर्फ Bhimraj Bhati ही उन्नीस सौ तिरानवे में जीत पाए थे। जैन समाज का दबदबा रहता है। इस विधानसभा में भी नौ विधायक करीब जैन जो है वो बने हैं। पिछली बार भी नौ विधायक थे। एक छोटा समाज जिसका 0.91% पॉपुलेशन है, उसके नौ विधायक, यानी कि अपनी पॉपुलेशन से दस गुना अधिक जो नेतृत्व है Rajasthan की लेजिस्लेटिव असेंबली में हो जाना बड़ी बात है। इससे साबित होता है कि समाज की एक सामाजिक स्वीकार्यता है, लेकिन यह स्वीकार्यता पाली में इसलिए नहीं बन पाई कि एक तो Gyanchand Parakh जो है उन पे ये आरोप लगा कि सारा कुछ जो है वो वो अपने समाज में ही सिमट के रह गए और पाली में ज़्यादातर जैसे मजदूर वर्ग हैं, पाली में श्रमिक वर्ग हैं, काम उन्होंने खूब किए, सोशल वेलफेयर की स्कीम्स में काम किए, लगातार मुद्दे उठाते रहे, लेकिन उनके खिलाफ एक करीब करीब 25 साल की एंटी इनकम्बेंसी बनी। इससे पहले Gyanchand Parakh नगर परिषद के सभापति हुआ करते थे, लगातार पद पे रहे और बहुत सारी चीज़ों को जिन्हें उन्हें इग्नोर करना था उन्होंने इग्नोर नहीं किया और जिन लोगों को साथ लेना था वो साथ नहीं ले पाए। अब चूंकि पाली की पंचायती में या पाली की राजनीति में एक चीज सामने आ सकती है कि अगर Gyanchand Parakh, चूंकि गुलाबचंद कटारिया खेमे से हैं अभी, वैसे ललित किशोर चतुर्वेदी के शिष्य हैं और सेवा की politics से वो बढ़े हैं और निःशुल्क दवाइयाँ लोगों को उपलब्ध उस वक्त करवाना जब सरकार में निःशुल्क नहीं चलता था। Pali में अगर डॉक्टर नहीं है तो उन्होंने कैंप लगवाए, तमाम काम करवाए। कांग्रेस के लोग भी उन्हें ये मानते हैं। लेकिन इस बार मामला कास्ट वाला फंस गया। जैन समाज जिसके वोट ज्यादा नहीं है लेकिन प्रभावी हैं, वो प्रभाव बहुत ज्यादा पकड़ होने के कारण, वही मैंने जो बताया प्रमस्तिष्क खंड प्रतिक्रिया, एमिगडाला रिएक्शन, वो Pali की जनता को अलग तरीके से देखने को। और अगर आप देखें कि उसी इलाके में जहां Gyanchand Parakh रहते हैं, उसी इलाके में मदन राठौड़ भी रहते हैं। उन्होंने बगावत की थी खुले तौर पे BJP के खिलाफ, फिर BJP के साथ आ गए। अब Gyanchand Parakh की इस हार के बाद में जैन जो लॉबी है वो मंथन कर रही है कि क्या करना है, क्योंकि पहले Pali के सांसद भी जैन हुआ करते थे। गुमानमल लोढ़ा, आपने अगर नाम सुना हो, गुमानमल लोढ़ा के बेटे मंगल प्रभात लोढ़ा फिलहाल विधायक हैं मुंबई में। गुमानमल लोढ़ा विधायक रहे जोधपुर से और आपातकाल में जेल में रहे थे। बाद में विधायक रहने के बाद वो हाई कोर्ट के जज बने। ऐसा बहुत कम होता है कि पॉलिटिशियन जो है वो, तो यह हुआ कि विधायक रहे फिर हाई कोर्ट के जज बने। हाई कोर्ट जज से रिटायर होने के बाद सांसद रहे Pali से दो बार। गुमानमल लोढ़ा के निधन के बाद यह सत्ता की चाबी सौंपी गई पुष्प जैन को। पुष्प जैन भी लगातार दो बार विधायक बने 1999 में और 2004 में वाजपेयी की सरकार के वक्त में, और यूपीए फर्स्ट के टाइम में वो पुष्प जैन जो है वो सांसद थे Pali से। लेकिन नया परिसीमन हुआ जिसमें जोधपुर की तीन विधानसभा जुड़ी और Pali में पुष्प जैन के सामने उतारा गया बद्री जाखड़ को, तो फिर एक कास्ट इक्वेशन खड़ा हुआ और बद्री जाखड़ ने पुष्प जैन को करारी शिकस्त दी। BJP का मूल वोट बैंक राजपूत समाज का आधा वोट जो है वो शंभू सिंह खेतासर ले गए। ऐसे में पुष्प जैन जो है वो चुनाव नहीं जीत पाए। 2014 में एंट्री होती है PP Chaudhary की। PP Chaudhary जो है वो आ, सुप्रीम कोर्ट में वरिष्ठ अधिवक्ता हैं और जोधपुर जिले के भावी गांव के रहने वाले हैं। उन्होंने खासी सक्रियता दिखाई, देश के विधि राज्य मंत्री भी रहे वो 2014 में जब विधायक सांसद बने थे Pali से। लेकिन अब Gyanchand Parakh की हार के बाद PP Chaudhary का चुनाव कैसा रहेगा, लोकसभा चुनाव में क्या नतीजा देखने को मिलेगा कि PP Chaudhary और पारख खेमा जो है वो किस तरह से अपनी अदावत या अपनी चीजें हैं उसको देखेगा, क्योंकि ये समस्या कई जगह आई हैं जहां सीटें हारी हैं। मैं तीन सीटों का जिक्र करना चाहूंगा। पहली Pali है, दूसरी सांचौर है जहां देवजी पटेल हारे हैं, हारे ही नहीं हैं, जमानत जब्त हो गई है। तीसरी सीट है जो उसका नाम है तारानगर, जहां राजेंद्र राठौड़ हारे हैं। आरोप लग रहा है राम सिंह कस्वां पे, वही राम सिंह कस्वां जिन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे का चुनाव लड़ा था, राजेंद्र राठौड़ की मदद से जीते थे। अब आरोप लग रहा है कि राजेंद्र राठौड़ की हार में राम सिंह कस्वां का एक बहुत बड़ा योगदान है। राम सिंह कस्वां जिनके बेटे राहुल कस्वां चूरू से लगातार तीसरी बार सांसद हैं।
और यह देखा जा रहा है कि किस तरीके से BJP ने तारानगर राजेंद्र राठौड़ को भेजा। राजेंद्र राठौड़ सीएम के बड़े दावेदार थे, लेकिन चुनाव नहीं जीत पाए। तो कुल मिला के दोस्तों बात यह है कि भी पाली की जो सीट है वहां Gyanchand Parakh का नहीं जीतना, Gyanchand Parakh का ये माना जा रहा था कि वो एक बड़े भूमिका में आएंगे जीत के बाद, अगर वो छठी बार जीतते हैं तो, तो ऐसा हो नहीं पाया। दूसरी एक सीट की अगर अपन बात करें, पुष्पेंद्र सिंह राणावत ने जहां सिक्स लगाया है जीत का, एंटी इनकम्बेंसी उनके खिलाफ भी थी, लेकिन पुष्पेंद्र सिंह राणावत जीत गए और उनको एक बड़ी भूमिका मिल सकती है, क्योंकि पाली जिले में अब BJP के कद्दावर नेताओं में पुष्पेंद्र सिंह राणावत हैं। और दूसरा जो देखा जाए जालोर में जोगेश्वर गर्ग है। तो मारवाड़ में ये जो बड़े नेता है मारवाड़ गोडवाड़ वाले, उसमें सीधे तौर पे इन दोनों को बड़ी भूमिका आने वाली सरकार में मिल सकती है। Rajasthan की राजनीति, खास करके मारवाड़ गोडवाड़ के जो राजनीतिक समीकरण हैं, उनसे रूबरू रहने के लिए सब्सक्राइब करें thinq 360 को।